Hello friends, welcome to literature with Neha. आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा Samuel Taylor Coleridge की फेमस poem Christabel Part-1. ये poem लिखी गई थी 1797 में। अब ये poem है तो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग, लेकिन साथ ही ये poem बहुत ही ज्यादा लंबी भी है। ये एक बैलेड है, लॉन्ग नैरेटिव poem है, तो बेसिक सी बात है लंबी तो होगी। लगभग 7 से 8 पेजेस की ये poem है, लेकिन इस poem की लैंग्वेज बिल्कुल इजी है। बिल्कुल इजी वे में ये poem आपको समझ में आ जाएगी। एक स्टोरी की तरह ये poem है। इस वीडियो में मैं पूरी poem के लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को आपको बताने वाली हूँ। अगर आपको जल्दी से ये poem पढ़नी है तो इस poem की समरी पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। और अगर आपको लाइन बाय लाइन पूरी poem को पढ़ना है तो इस वीडियो को ध्यान से एंड तक देखिए। इसी के साथ ही शुरू करते हैं हम अपनी आज की poem।
'Tis the middle of night by the castle clock, कि कैसल क्लॉक के अकॉर्डिंग ये ठीक आधी रात का समय था। कैसल का मतलब होता है महल। And the owls have awakened the crowing cock, और जो मुर्गे आवाज़ कर रहे हैं उनकी आवाज़ की वजह से उल्लू भी जागे हुए हैं। टू विट टू वो, ये आवाज़ है कॉक की। And hark again the crowing cock who drowsily it crew, कि यही आवाज़ फिर से आती है और जो कॉक ये आवाज़ कर रहे हैं वो भी नींद में है। Sir Leoline the baron rich hath a toothless mastiff bitch, कि जो सर लियोलाइन है जो इस कैसल के मालिक हैं, जो कि एक रिच बैरन है, उनके पास एक टूथलेस और बड़े से साइज की बिच है। From her kennel beneath the rock she maketh answer to the clock. Kennel का मतलब होता है डॉग हाउस, कि वो अपने डॉग हाउस से अपने केनेल से बाहर निकलती है जो कि एक रॉक के नीचे था, और वो बार बार जो घड़ी की आवाज़ है उसको जवाब देती है। फोर फॉर द क्वार्टर से, एक, एक क्वार्टर में वो चार बार भौंकती है। And twelve for the hour, और एक घंटे में बारह बार। Ever and aye by shine and shower. Poet कहता है कि ये रात चमकीली थी। चमकीली का मतलब है कि आसमान में चाँद था लेकिन बारिश भी हो रही थी। Sixteen short howls not over loud, कि बहुत ज़्यादा तेज तो नहीं लेकिन ये बिच लगभग सिक्सटीन हाउल्स अब तक कर चुकी थी। Some say she sees my lady's shroud, कि महल में जो लोग सो रहे थे उन्होंने कहा कि आज इसने लेडी लियोलाइन मतलब सर लियोलाइन की डेड वाइफ का भूत देख लिया है, इसीलिए ये ऐसा एबनॉर्मल बिहेवियर कर रही है। यहाँ पर पोइट अपने आप से क्वेश्चन पूछता है, is the night chilly and dark, कि क्या ये रात ठंडी है और डार्क है।
अब पोइट अपने क्वेश्चन का आंसर खुद ही देता है। The night is chilly but not dark, कि ये रात ठंडी तो है लेकिन डार्क नहीं है। The thin grey cloud is spread on high, it covers but not hides the sky, कि एक पतला सा ग्रे कलर का बादल ऊपर आसमान में फैला हुआ है। ये आसमान को कवर करने की कोशिश कर रहा है लेकिन इससे आसमान कवर नहीं हो पा रहा है। The moon is behind and at the full, कि चाँद आज पूरा है लेकिन इस बादल के पीछे, इस ग्रे कलर के बादल के पीछे चाँद छिपा हुआ है। And yet she looks both small and dull, और ये चाँद अब जो कि ग्रे कलर के बादल के पीछे है वो छोटा भी दिख रहा है और डल भी दिखाई दे रहा है। The night is chill, the cloud is grey, कि रात ठंडी है और क्लाउड ग्रे कलर का है। 'Tis a month before the month of May, कि ये वो महीना है जो कि मई के महीने के पहले आता है। And the spring comes slowly up this way, और अब स्लोली स्लोली स्प्रिंग का मौसम आने वाला है। The lovely lady Christabel whom her father loves so well, Christabel Sir Llewellyn की बेटी है कि लवली लेडी क्रिस्टेबल जिससे उसके फादर बहुत प्रेम करते हैं। What makes her in the wood so late, कि ऐसा क्या हुआ कि वो आधी रात में जंगल में जा रही है। A furlong from the castle gate, castle के गेट से मतलब महल से वो लगभग 20 गज की दूरी पर। She had dreams all yesternight of her own betrothed knight, कि पिछली कुछ रातों से उसने अपने नाइट के सपने देखे हैं जिससे उसकी शादी होने वाली है। And she in the midnight wood will pray for the weal of her lover that's far away, और अब आधी रात में वो जंगल में अपने नाइट की सलामती के लिए प्रेयर करने के लिए जा रही है जो कि अब उससे दूर है। She stole along she nothing spoke, कि वो चुपचाप छुप करके जा रही है और वो कुछ भी नहीं बोल रही है। The sighs she heaved were soft and low, कि वो धीरे धीरे साँसें लेती है। And naught was green upon the oak but moss and rarest mistletoe, कि वो अब धीरे धीरे जंगल में पहुँच जाती है और एक बड़े से ओक ट्री के नीचे जाकर खड़ी हो जाती है जिसके ऊपर कुछ भी ग्रीन नहीं था सिवाय मॉस के, मतलब काई के, और मिसलटो एक टाइप की बेल होती है। कहने का मतलब ये है कि वो पेड़ बिल्कुल सूखा हुआ था, उसके ऊपर काई और मिसलटो के अलावा हरा कुछ भी नहीं बचा हुआ था। She kneels beneath the huge oak tree and in silence prayeth she, कि वो उस बड़े से ह्यूज ओक ट्री के नीचे खड़ी हो जाती है और अपने नाइट के लिए प्रेयर करना शुरू कर देती है। The lady sprang up suddenly, the lovely lady Christabel, it moaned as near as near can be, कि क्रिस्टेबल प्रेयर करते हुए अचानक से डिस्टर्ब हो जाती है, वो डर जाती है। उसने एक रोने की आवाज़ सुनी उसके बिल्कुल करीब से।
But what it is she can not tell, लेकिन वो नहीं कह सकती थी कि ये किसकी आवाज़ थी। On the other side it seems to be of the huge broad breasted old oak tree. उसे लगता है कि शायद ये आवाज़ जिस ओक ट्री के नीचे वो प्रेयर कर रही थी उसी के दूसरी तरफ से आ रही थी। The night is chill the forest bare. Poet कहता है कि रात ठंडी है और जंगल शांत है। Is it the wind that moaneth bleak. Christabel सोचती है कि क्या ये हवा की आवाज़ थी। There is not wind enough in the air to move away the wrinkled curl from the lovely lady's cheek. Christabel के इस क्वेश्चन का आंसर पोइट देता है कि इस जंगल में इतनी भी हवा नहीं है कि क्रिस्टेबल के जो बालों के छल्ले हैं, जो कर्ल्स हैं, उनको हिला करके उसके गालों पर भी टच कर सके। There is not wind enough to twirl the one red leaf, the last of its clone that dances as often as dance it can. कि इस जंगल में इतनी भी हवा नहीं है कि जो एक सूखे पेड़ के ऊपर लास्ट रेड लीफ बची है उसको भी हिला सके, जो कि अक्सर हिलती है और डांस करती है जब हवा चलती है। कहने का मतलब ये है कि इस जंगल में बिल्कुल भी हवा नहीं चल रही है, तो जो क्रिस्टेबल ने आवाज़ सुनी है वो कोई और आवाज़ है। Hanging so light and hanging so high, कि जो लीफ बहुत ऊपर है। On the topmost twig that looks up at the sky, कि जो लीफ पेड़ की सबसे ऊपर वाली टहनी पर है और देखने में ऐसी लग रही है जैसे कि आसमान में ही हो। Hush beating heart of Christabel, Christabel का दिल ज़ोरों से धड़कने लगता है। Jesus Maria shield her well, poet कहता है कि जीसस मारिया क्रिस्टेबल को सेव कीजिए। She folded her arms beneath her cloak. Cloak एक गाउन जैसा होता है, एक ड्रेस जैसा, कि क्रिस्टेबल डर के कारण अपने हाथों को अपने गाउन के नीचे छिपा लेती है। And and stole to the other side of the oak, what sees she there. Christabel देखने के लिए ओक ट्री के दूसरी तरफ जाती है और वहाँ पर वो क्या देखती है। There she sees a damsel bright dressed in a silken robe of white. वहाँ पर वो देखती है कि एक लड़की बैठी हुई है बहुत सुंदर, उसने सिल्क का वाइट कलर का गाउन पहना हुआ था। रोब का मतलब है gown. That shadowy in the moonlight shone the neck that made that white robe wan. कि उसने जो वाइट कलर का सिल्क का गाउन पहना हुआ था वो मून लाइट में चमक रहा था, लेकिन फिर भी वो फीका लग रहा था, शेडोई लग रहा था उस लड़की की नेक के सामने। मतलब वो इतनी गोरी थी कि उसके सामने उसका गाउन भी, वाइट कलर का गाउन भी फीका लग रहा था।
Her stately neck and arms were bare, कि उसकी नेक और उसके आर्म्स बेर थी, मतलब उसने अपने आर्म्स पर और नेक पर कुछ भी नहीं पहना हुआ था। Her blue veined feet unsandaled were, उसने अपने पाँव में सैंडल वगैरह कुछ भी नहीं पहना हुआ था। And wildly glittered here and there the gems entangled in her hair, कि उसने अपने बालों में जेम्स लगाए हुए थे जो कि चमक रहे थे जब उसके बाल इधर उधर हो रहे थे। I guess 'twas frightful there to see a lady so richly clad as she, beautiful exceedingly. Christabel उस लड़की को देखकर थोड़ा डर तो जाती है, लेकिन सोचती है कि ये शायद बहुत ही रिच फैमिली से बिलोंग करती है और ये कितनी सुंदर है। Mary mother save me now said Christabel and who art thou. Christabel prayer करती है कि मैरी मदर प्लीज़ मुझे बचाइए, और फिर हिम्मत जुटा करके उस लड़की से पूछती है कि तुम कौन हो। The lady strange made answer meet and her voice was faint and sweet. वो लड़की स्ट्रेंज लगती है और जवाब देती है, उसकी आवाज़ बहुत ही फेंट और स्वीट थी। Have pity on my sore distress, कि मेरी इस कंडीशन पर, मेरी इस परेशानी पर प्लीज़ थोड़ी दया दिखाओ। I scarce can speak for weariness, कि मैं इतनी थकी हुई हूँ कि मैं बोल भी नहीं सकती। Stretch forth thy hand and have no fear. वो लड़की क्रिस्टेबल का हाथ पकड़कर खींचती है और कहती है कि प्लीज़ मुझसे डरो नहीं। Said Christabel how comest thou here. Christabel पूछती है कि तुम यहाँ पर कैसे आई। And the lady whose voice was faint and sweet did thus pursue her answer meet. और वो लड़की जिसकी आवाज़ फेंट और स्वीट थी वो जवाब देती है। My sire is of a noble line, कि मेरे फादर एक नोबल पर्सन है और मैं एक नोबल फैमिली से बिलोंग करती हूँ। And my name is Geraldine, मेरा नाम जेरल्डाइन है। Five warriors seized me yester morn, कल सुबह पांच वॉरियर्स ने मुझे पकड़ लिया, मतलब किडनैप कर लिया। Me even me a made forlorn, they choked my cries with force and fright, कि उन्होंने मेरी चीखें, मेरी आवाज़ बंद कर दी डरा धमका कर। And tied me on a palfrey white, the palfrey was as fleet as wind and they rode furiously behind, कि उन्होंने मुझे एक वाइट कलर के पेल्फ्रे के पीछे बांध दिया और वो पेल्फ्रे हवा की तरह तेज़ चल रहा था और वो पीछे पीछे चल रहे थे। They spurred amain their steeds were white, कि उनके घोड़े सफ़ेद थे। And and once we crossed the shade of night as sure as heaven shall rescue me, कि जब एक बार रात का अंधेरा चला गया तो मैंने सोचा कि मुझे हेवन सेव करेंगे। I have no thought what man they be, nor do I know how long it is, कि मैं नहीं जानती कि वो लोग कौन थे और कितनी दूर वो मुझे ले आए थे।
Since one the tallest of the five took me from the palfrey's back, कि उन पांचों में जो सबसे लंबा था उसने मुझे पेल्फ्रे की बैक से खोला। A weary woman scarce alive, कि मैं इतनी थकी हुई थी कि मैं बड़ी मुश्किल से जिंदा बची। Some muttered words his comrades spoke, he placed me underneath this oak, कि उन पांचों ने आपस में कुछ बात की और फिर उन्होंने मुझे इस ओक ट्री के नीचे छोड़ दिया। He swore they would return with haste, whither they went I can not tell, कि उसने मुझे कहा कि वो जल्द ही लौटेंगे और वो कहाँ पर गए मुझे नहीं पता। I thought I heard some minutes past sounds as of a castle bell, कि मुझे लगता है कि कुछ देर पहले, कुछ मिनट्स पहले मैंने एक कैशल बेल की आवाज़ सुनी थी। फिर जेरल्डाइन क्रिस्टेबल का हाथ अपनी तरफ खींचती है और कहती है कि एक पुअर लड़की की, एक बेचारी लड़की की प्लीज़ तुम हेल्प करो यहाँ से निकलने में। Then Christabel stretched forth her hand and comforted fair Geraldine, O well bright dame may you command the service of Sir Leoline and gladly our stout chivalry. Christabel फिर उसका हाथ पकड़ती है और उसे कंफर्ट फील कराती है। वो कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे घर चलो, मेरे फादर सर लियोलाइन तुम्हें कंफर्टेबली तुम्हारे घर पहुंचा देंगे। Will he send forth and friends withal to guide and guard you safe and free home to your noble father's hall, कि वो सेफली तुम्हें तुम्हारे नोबल फादर के घर पहुंचा देंगे। She rose and forth with steps they passed that strove to be and were not fast. वो दोनों धीरे धीरे जंगल क्रॉस करती हैं, तेज नहीं, धीरे धीरे। Her gracious stars the lady blessed and thus spake on sweet Christabel, all our household are at rest, the hall as silent as the cell. Christabel Geraldine को कहती है कि इस वक्त पूरा घर सोया हुआ है और घर में बिल्कुल शांति है। Sir Leoline is weak in health and may not well awakened be, but we will move as if in stealth. Christabel उससे कहती है कि सर लियोलाइन की हेल्थ ठीक नहीं है, इस वक्त उन्हें उठाना ठीक नहीं होगा, हम चुपचाप जाएंगे। And I beseech your courtesy this night to share your couch with me, और आज की रात तुम मेरे साथ सो जाना मेरे काउच पर। They crossed the moat and Christabel took the key that fitted well a little door she opened straight all in the middle of the gate. वो दोनों जंगल क्रॉस करके महल के पास पहुंच जाती हैं। क्रिस्टेबल चाबी से एक बड़े से दरवाजे के बीच में एक छोटा दरवाज़ा खोलती है। The gate that was ironed within and without, where an army in battle array had marched out, कि जो गेट आयरन का बना हुआ था और जहाँ से युद्ध के समय आर्मी बाहर जाती थी।
The lady sank belike through pain and Christabel with might and main lifted her up a weary weight. अंदर जाने से पहले ही जेरल्डाइन गिर जाती है दर्द के कारण और क्रिस्टेबल उसे उठाती है। Over the threshold of the gate then the lady rose again and moved as she were not in pain. जब वो वापस खड़ी होकर अंदर जाती है तो वो ऐसे चलती है जैसे कि उसे दर्द हुआ ही नहीं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी पोएम हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप यहाँ तक की पोएम आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें।